दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारी इस नए वीडियो में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ मज़ेदार फैक्स जैसे की दुनिया का सबसे महेंगा साबन कौन सा है और किन किन चीजों से मिलकर बना है और सांड लाल लंग देखके लाल क्यों हो जाता है मरलब की गुच्सा क्यों हो जाता है और भी मज़ेदार फैक्स जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे हमारे चैनल को सेस्क्राइब करें फैक्स नमबर बन तो आप सभी लोगों ने बुल फाइटिंग तो देखे होगी टीवी पर क्योंकि रियल लाइफ में तो सभी लोग नहीं देख पाते हैं बुल फाइटिंग स्पेन का नेसमेल गेम है तो आप सभी ये तो जानते होगो कि बुल फाइटिंग में क्या होता है लेकिन फिर्वी में पता देता है इस गेम में एक बंदा होता है जिसे मेटाडॉर कहते है और एक बुल होता है जिसे हम बेल भी कहते है और अपनी भासा में सांड कहते है तो इस गेम में होता ये है कि बंदा यानि की मेटाडॉर सांड को लाल रंग का जंडा दिखाता है और सांड उस लाल रंग के जंडे को मानने की कोशिश करता है और मेटाडो लाल रंग के जंडे को मानने नहीं देता है तो आप सोच रहे होंगे कि इसमें फैक्ट क्या है तो इसमें फैक्ट ये है कि जो सांड है ना ये Color Blind होता है यनकी colorful नहीं देखता है इसे केवल black and white में ही देखता है तो सांड को गुसा क्यों आता है लाल रंग के जंडे को देखकर तो सांड को गुसा लाल रंग के जंडे के movement पे आता है 2007 में Discovery Channel के एक TV शो में इस पर लाइव टेस्ट किया गया था जिसमें तीन कलर के जंडे लिये गए थे रेड, ब्लू और वाइट और सांड ने तीनों जंडे को मारा फिर बाद में दो बंदो को रिंग में खड़ा किया गया जिसमें से एक ने लाल रंग के कपड़े पहने थी और दूसरे ने नीले रंग के पर उन दोनों में से नीले रंग वाले को सबसे पहले सांडे ने मारा क्योंकि वो मूवमेंट में था और लाल रंग वाले को नहीं मारा क्योंकि वो सीरे खड़ा था और सांडे ने लाल रंग वाले को थोड़ा सा भी टच नहीं किया था तो इस टेस्ट से ये पता चलता है कि बुल फाइटिंग में बुल को बुस्सा लाल रंग पे नहीं बलकि जंडे के मूवमेंट पे आता तो किया आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे महेंगा सावन कौन सा है और किन किन चीजों से मिलकर बना है तो दुनिया का सबसे महेंगा सावन का नाम दव बैडर है सवन एंड संस सोप है जिसकी कीमत 2800 यूएश डॉलर है और इंडियन करनसी में 2,13,204 रुपे तो यह सावन इतना महंगा है तो जाहर सी बात है कि इसमें सोना या हीरे होगा तो जी हाँ यह सावन ओले बॉल, जहद और साथ में हीरे और 24 केरेट वाले बिलकुल सुद सोने के पाउड़े से मिलकर बना है और इस सावन को नहाने के लिए यूज नहीं किया जा सकता क्योंकि ऐसा सावन केवल एक ही बनाया गया है और इसे खरीदा नहीं जा सकता क्योंकि इट इस नॉट फॉर सेल तो क्या आपको पता है कि धरती पे एक ऐसी भी जगह है जहां पर एंटी ग्रेविटी है मतलब कि अगर इनसान उस जगह पर चले जाए तो हवा में उड़ने लगेगा ये एंटी ग्रेविटी केनेडा के हुटसन वे सिटी में है आप इस सहर में हर जगह तो नहीं पर जहां पर एंटी ग्रेविटी ज़ादा है वहीं पर आप उनने लगोगे पर इस सहर में आपका वेट कम हो जाएगा और आप हलका महसूस करोगी आप सबी लोगों ने बहुत सी चिडिया देखी होगी पर कि हापने ये वाली चिडिया देखी है इस चिडिया का नाम सुरे काव है और इस चिडिया की फोटो लेने में 19 फोटोग्राफर को 62 दिन लग गए थे परफेक्ट फोटो लेने में इस चिडिया में खास बात ये है कि ये चिडिया हर कुछ सेकंड में अपना रंग बदलती है अब तक आफ लोगों ने गिरगिट को ही बस रंग बदलते देखा हुआ अब आप चिडिया को भी रंग बदलते देख सकते हैं और इस चिडिया के कीमत 25 लाग है इस घर को देखते ऐसा लग रहा है कि मानो भयानक तूफान ने इस घर को उठाकर उल्टा पटक दिया हुआ लेकिन ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि इस घर को एक्चुली में इसी तरह बनाया गया है उपर का नीचे और नीचे का उपर तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें ठैंक्स पर वाचिंग वीडियो फिर मिलते हैं अगली नई वीडियो में